आप सभी साधुओं का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और उसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये वाला जो वीडियो है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है ये, क्योंकि इसका जो जो विषय है वो ये है, घर Par Devi Devtaon Ke Chitra Aur Murtiyon Ki Pran Pratishtha, दुर्लभ मंत्र, तीस मिनट। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है, ये वीडियो बहुत ही पूरा, आप पूरा देखने का प्रयास करें एक तो, क्योंकि ये सभी लोग जो है जो भी Sadhana करते हैं या Sadhana नहीं भी करते हैं, लेकिन घर में चित्र या मूर्तियाँ वगैरह भगवान की रखते हैं, देवी देवताओं के चित्र रखते हैं। इसमें भी जो सब लोग चित्र रखते हैं वो क्या सब चित्र जो है वो प्राण प्रतिष्ठा उनकी होती है? तो बहुत अधिकांश जगह में तो ऐसा होगा कि प्राण प्रतिष्ठा का मतलब ही नहीं मालूम होगा, या मालूम होगा तो वो कैसे होती है ये नहीं पता होगा। तो केवल मात्र ये है कि एक चित्र या मूर्ति ला के केवल उसको धो धा के गंगा जल से या किसी से साफ सुथरा करके उसको रख लेते हैं बस, और उसके बाद में बस दिया बत्ती जला के अपना Sadhana पूजन या जो भी कुछ है वो करने लग जाते हैं। ये एक सामान्य बात होती है। लेकिन इसी चीज़ को जब कोई Sadhana करने वाले लोग जो होते हैं, जो सही साधक होते हैं, वो इस इतनी बात से संतुष्ट नहीं होते हैं। उनको ये चीज़ का ज्ञान होता है या उनको एहसास होता है, प्रारंभ में नहीं भी हो लेकिन बाद में उनको होने लगता है कि Sadhana स्थली, Sadhana स्थान और Sadhana में रखे हुए जो चित्र हैं या मूर्तियां हैं, वो उनके बारे में बहुत ही गंभीरता से वो विचार करते हैं। उनको लगता है कि ये सब चीज़ें शुद्ध होनी चाहिए और चित्र और मूर्तियां वगैरह जो हैं ये प्राण प्रतिष्ठित होनी चाहिए, और वो उसका प्रयास भी करते हैं किसी तरीके से उनको कोई विधि इत्यादि मिले। लेकिन बहुत आसानी से जल्दी किसी को समझ में भी नहीं आएगी कि ये किस प्रकार से प्राण प्रतिष्ठा करी जाए। और कुछ लोग कुछ सोचते हैं कि कर्मकांड में बहुत ज़्यादा उलझ जाएंगे तो वो भी उनको उचित नहीं लगता होगा किसी तरह से, या उनको कोई तरीका समझ में नहीं आता होगा, तो वो चुपचाप बैठ के अपना जैसा Sadhana है उसको करने लग जाते हैं। एक बात होती है, मतलब उनको इच्छा होते हुए भी उनको वो कर नहीं पाते हैं प्राण प्रतिष्ठा उस अपनी चित्रों और मूर्तियों की। तो मैं आपको पहले तो उसमें कुछ बात ज़रूर बताना चाहूँगा कि कुछ भी जो भी आप करें उसको आप जो भी जानकारी आप कोई भी साधनात्मक जानकारी हासिल करें या कोई भी जानकारी मिले तो उस समय का ज़रूर ध्यान रखें। बिना समय का ध्यान रखें कोई भी काम करना भी नहीं चाहिए। और वही एक बैकग्राउंड के रूप में आपको मैं जो वीडियो से बताता भी हूँ वो उनको समझने का प्रयास करें।
कि समय कैसा चल रहा है। उसी के बाद में ही जब चर्चा में आगे बढ़ाऊंगा तो अब बात समझ में आएगी कि मैंने कोई भी बैकग्राउंड समय की ज़रूर मालूम होनी चाहिए, फिर वो उसके विषय के बारे में जानकारी होनी चाहिए, फिर उसके बारे में अंत में उसमें जो है हमको और बारीकियों के बारे में जानकारी मालूम होनी चाहिए। तो समय जाने पहले कैसे कैसा चल रहा है इस समय। कली बाधा वाला देखिएगा वीडियो दो सौ सत्ताईस नंबर का, और असुर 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 और सुर वाली प्लेस देखिएगा, और एक सौ पंचानवे नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण, पुण्य स्वभाव का भक्षण करते हैं। दो सौ सत्तावन नंबर का गलत मंत्र के खतरे, और 236 नंबर का सहसा विश्वास आज के समय में कहीं पे भी नहीं करना चाहिए, ना किसी व्यक्ति पे, ना किसी इंफॉर्मेशन पे। सहसा की बात बोल रहा हूँ मैं, इमीज मतलब सडन नहीं करना चाहिए, नहीं तो इससे अनिष्ट का प्रवेश होता है। और 223 नंबर का अनिष्ट और अशुभ का प्रवेश किन कारणों से होता है, इनको समझना चाहिए। ये सब बातें जो वीडियोज़ हैं ये मैंने प्लेलिस्ट में एक खतरे और डेंजर्स करके, डेंजर्स और ट्रैप्स करके बनी हुई है, उसको देखने का प्रयास करें। उसमें बातें समझ में आएंगी कि कौन कौन से खतरे होते हैं जीवन में। ये मुख्य बातें जो मैंने समय के बारे में आपको इन वीडियोज़ की जानकारी दी। अब इसी में समय का चलो पता चल गया, इससे ही समझ में बात आ गई कि आसुरी शक्तियों का प्रभाव रहता है, चाहे साधना करो या ना करो, चाहे देवी देवताओं को मानो या ना मानो, कुछ भी करो, सामान्य जीवन में भी जीवन यापन करोगे तब भी तब भी जो है ये आसुरी शक्तियाँ प्रभावी रहती हैं। और उन, उनके बहुत सारे उनके तरीके होते हैं जो कि अदर शक्तियाँ होती हैं, उनके खेल को समझ पाना आसान होता भी नहीं है। वो मनुष्यों को लेके जो है और मनुष्यों के जीवन को बिल्कुल खिलौना समझ के, खिलौना बना के और खेलती रहती हैं। अगर बहुत गहराई से जो साधक साधना कर रहे होंगे और थोड़ा सा मध्यम अवस्था में पहुंच गए होंगे, उनको समझ में आ जाएगा कि ये तो जीवन ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल यहाँ तो अपनी कोई विल ही नहीं रह गई है, कोई जैसे कि कोई अदर शक्तियाँ वही हमको लेकर खदेड़े जा रही हैं, जिस तरफ हमको मर्जी होती है उस तरफ हमको ले जाती हैं, कुछ सम, सम, समझ ही नहीं पा रहे हैं, कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं अपने। तो उसमें जब वो तभी उस उनके ऑन स्लॉट जो होता है आसुरी शक्तियों का जो उनका आक्रमण होता है, उनका जो कहना भीषण प्रहार जो क्षमताएं होती हैं उसको जो है संभालने के लिए जो है शक्तिशाली साधना ही एक उपाय मात्र रह जाता है। और वो शक्तिशाली उपाय जो है बहुत अच्छे जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग मंत्र हों उनके बारे में जो मैंने वीडियोस बहुत सारे बनाए हुए हैं, आप देखेंगे तो साधना पक्ष में भी मिलेंगे और बहुत तरीके की जानकारी इत्यादि में मैं दे रहा हूँ, इसमें भी दूंगा आपको कुछ अभी जानकारी। लेकिन ये ये अगर बैकग्राउंड पता है आसुरी शक्तियों का इतना भारी प्रभाव है, तो वो कैसे किसी की पूजा स्थली को जो है वो बर्दाश्त करेंगी कि कोई किसी के घर में कोई पूजा स्थली है वो शुद्ध रह पाए। वो वो ऐसे काम ही करेंगे कि वो शुद्ध पूजा स्थली शुद्ध रह भी ना पाए, और फिर वो जो है किसी न किसी तरीके से उसको जो है वो शुद्ध भी न रह पाए, वो साधना भी ठीक से न कर पाए। इस तरीके के वो अपने जो उनके जो भी उनका मन में होता है वो इस तरीके से काम करती है वो। इसमें कुछ बातें मैं आप लोगों को ज़रूर बताना चाहूँगा यहाँ पे कि एक तो प्रत्येक घर में जो है पूजा स्थली ज़रूर होनी चाहिए। अधिकांश जो है ऐसा होता है या ऐसा देखा जा सकता है कि लोग जो है पूजा स्थली को जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं। जैसे कि बाथरूम बहुत अच्छा बनवाएँ घर में, ड्राइंग रूम अच्छा रहेगा, बेडरूम अच्छा रहेगा, किचन भी अच्छा होगा, सब कुछ अच्छा होगा। सब कुछ में अपना जो भी दिमाग लगेगा, धन लगेगा, एनर्जी लगेगी, सब कुछ लगेगा, पूजा स्थान नहीं बनेगा। या पूजा स्थान बनेगा तो उसमें ऐसी जगह ढूंढी जाएगी घर में कि जहाँ पे कि बस थोड़ा सा स्थान हो, कहीं पे भी जो भी जो भी अनयूज्ड हो वहाँ पे भी बस भगवान की चित्र इत्यादि रख लो और बस वहाँ पे जो भी कुछ कर सकते हो कर लो। बस एक जिसको औपचारिकता बात मात्र जो है उस तरीके का एक एटीट्यूड बनता है। इसको भी जो है दूसरी तरह से सोचने का प्रयास करना चाहिए कि ऐसा एटीट्यूड बनता ही क्यों है, क्योंकि ये एटीट्यूड बनना भी जो होता है कि वो घर के अंदर में पूजा स्थली ही नहीं हो या पूजा स्थान की कोई इंपॉर्टेंस ही ना हो, कहीं भी रख लो, ये सब बातें भी आसुरी शक्तियों के दबाव के कारण भी आती हैं। ये बात को भी गंभीरता से समझना चाहिए, क्योंकि जो ये जो साधना स्थली होती है जहाँ पे भी आप चित्र इत्यादि रखते हैं भगवान का, वहाँ पे अगर सही साधना इत्यादि हो रही हो तो वो स्थान जो होता है बहुत जो है पूरे घर का समझ लीजिए वो इंजन बनता है, वो या समझ लीजिए पावर हाउस होता है। वो सारी शक्तियों का जो है वहाँ से जागरण वहीं से प्रारंभ होता है, बाकी जगह से नहीं होता है। तो वो वो शक्तियों को जागरण ना हो, इसी के लिए आसुरी शक्तियाँ भी प्रभावी अपना दिमाग बना के रखती हैं कि वो चीज़ नहीं हो पाए, किसी के साधना स्थली घर में बनी ना पाए। और मान लीजिए कि किसी ने बहुत बड़ा दिमाग में अगर उसका कुछ भाग्य बचा हुआ है, उसका अब मन में आ गया, उसने अपना पूजा स्थल इत्यादि बनवाया अपना, और उसके बाद में फिर पूजा वहाँ पे अपनी जो भी चित्र इत्यादि रखता है तो वो प्राण प्रतिष्ठा भी कर ले तो भी बहुत बड़ी बात है ये। तो उसके बारे में भी जानकारी उसको नहीं होती। मुख्य बात आप देखेंगे कि जो ये समय चल रहा है, जिसको जिसके बारे में मैंने दो सौ सत्ताईस नंबर का कली बाधा वाला वीडियो बना हुआ है, इसके इस समय में विशेष रूप से आधुनिक शक्तियाँ जहाँ जाना चाहिए वहाँ से भटका देती हैं और जहाँ नहीं जाना चाहिए वहाँ ले जाती हैं। यानी कि आध्यात्मिक अगर क्षेत्र की बात भी करें वहाँ पे भी गलत मंत्रों पे ही ले जाएंगी, गलत व्यक्तियों से मिलाएंगे। इसके बारे में मेरा वीडियो बने हुए हैं, आप देखेंगे तीन सौ छः तीन सौ आठ नंबर के वीडियो हैं अपूर्ण गुरु वाले, तो उस तरीके से कर देंगे, यानी भटका देंगे। तो इसलिए मैं इतनी बैकग्राउंड मैंने जो समय ले रहा हूँ वो इसलिए कि ये बैकग्राउंड मालूम होनी चाहिए, तभी बात समझ में आएगी प्राण प्रतिष्ठा की अहमियत क्या है, इसकी आवश्यकता क्या है, ये कितनी महत्वपूर्ण क्यों है ये। और तब बात समझ में आएगी, तब एक कम से कम इतना विज़न भी बनेगा एक कि एक हमारे घर के अंदर में एक पूजा स्थली होनी चाहिए। पूजा स्थली जो है मुख्य रूप से मैं उसकी कुछ मुख्य बातें आपको बता देता हूँ कि पूजा स्थली जो होती है वो हमेशा जो है वो ईशान कोण में, घर का जो ईशान कोण है वहाँ पे होना चाहिए। मतलब ईशान कोण मतलब हो गया नॉर्थ ईस्ट हो गया।
नॉर्थ ईस्ट में जो है ये पूजा स्थली को बनाने का प्रयास करना चाहिए। नॉर्थ ईस्ट नहीं मिले, कोना अगर या ऐसा ना मिले तो उत्तर दिशा में कर लो या पूर्व दिशा में कर लो, इस तरीके से कुछ स्थान बनाना चाहिए। घर छोटा भी हो तो उसमें भी कुछ ना कुछ स्थान बनाना चाहिए और अगर किसी कमरे में ही जगह मिल रही हो तो वहाँ पे जगह बहुत ज़्यादा ना हो तो कम से कम पर्दा डाल के उसको एक स्थान बना लेना चाहिए। ये पूजा स्थली यानी जैसे एक छोटा सा रूम का एक रूप दे देना चाहिए। कम से कम जो भी बैठ जो भी वहाँ पे जाके साधना करें, पूजा करें, वैसा बनाने का प्रयास करना चाहिए। बाकी देवी देवताओं के चित्र जो होते हैं, इनको पूरे घर में नहीं लगाना चाहिए। देवी देवताओं के चित्र जो होते हैं, ये पवित्र चित्र माने जाते हैं और ये पूजा स्थल में ही होने चाहिए। पूरे घर में, हर कमरे के अंदर में भगवान के चित्र और ड्राइंग रूम में हर जगह, हर कमरे में जगह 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 चित्र नहीं होने चाहिए। ये कोई पोर्ट्रेट नहीं है, ये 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 कोई ऐसे कोई सजावट का वस्तुएँ नहीं है ये। ये इनके साथ में बहुत सारी शक्तियाँ जो कि जुड़ी हुई होती हैं और जब साधना, जहाँ पे साधना स्थली में वो रखे होते हैं, फिर वहाँ पे जब उनके पूजा इत्यादि होता है तो देवी देवता लोग आते भी हैं। ये सब बातें मैं उनके लिए एप्लीकेबल हैं, जिनके लिए मैं बात करूँ जो जिनके कर्म भी अच्छे हों तो उनके घरों में वो देवी देवता का प्रवेश भी होता है। इसलिए हर घर के अंदर में जगह जगह चित्रों को नहीं लगाना चाहिए। दूसरी बात, पूजा स्थल में कभी भी किसी जो भी पूर्वज होते हैं, यानी जो एंसेस्टर्स होते हैं, जो पितृ होते हैं, जो भी अपने घर के सदस्य हैं, जो कि गुजर गए होते हैं, उनके चित्र नहीं रखने चाहिए। ये बातें अगर मैंने आप और डिटेल में देखना चाहेंगे तो आप वीडियो नंबर मेरा तीन सौ बारह बना हुआ है, घर की ऊर्जा का संतुलन, बैलेंस और देवी देवताओं के चित्र, मंत्र, यंत्र, शास्त्र, पौधे। ये पूरा इसके अंदर पिक्चर आपके सामने समझ में आ जाएगी क्या होना चाहिए घर के अंदर में ऊर्जा के बैलेंसिंग के लिए। तो उसमें जो देवी देवताओं के चित्र इत्यादि भी कैसे कहाँ पे रखने चाहिए। तो इसमें से बस एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि जो भी देवताओं के चित्र घर में रखें, वो मैंने स्थान के बारे में बता दिया, ये और उस वहाँ पे रखना चाहिए और बाकी जगह में देवी देवताओं के चित्र नहीं रखने चाहिए। देवी देवता कोई हमारे जो है मतलब वो घर के गार्जियन होते हैं या समझ लीजिए घर के सदस्य सदस्य होते हैं, उनको एक सम्मान के साथ में हमको एक स्थान उनको दे देना चाहिए और वहीं पे उनकी आरती या पूजा या दिया बत्ती जो भी करना हो वो वहीं करना चाहिए। और इसमें भी जो देवी देवता जो पंचदेव हैं, जिनके बारे में मेरे पंचदेव अथर्व शीर्ष बने हुए हैं वीडियोस आपको मिलेंगे प्लेलिस्ट में, उपनिषद और अथर्व शीर्ष वाले प्लेलिस्ट में मिलेंगे, वो पांच जो देवता हैं उनके चित्र रखने चाहिए और उनसे संबंधित जो भी देवता हों उनके चित्र वहाँ पे रखने रखे जाने चाहिए। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। वो यही प्रमुख देवता बन जाते हैं और यही जो है आगे उनका मार्ग प्रशस्त करते हैं। छोटे छोटी देवता, छोटे छोटी देवी देवता, इनके अलावा उन सबों को चित्र इत्यादि नहीं रखने चाहिए। इनकी साधना भी समझ के करनी चाहिए। इस बारे में मेरे कई वीडियो बने हैं, मुझे अभी याद नहीं आ रहे कौन से वीडियोज़ हैं, लेकिन आप देखेंगे जब वीडियोज़ में जाके तो कहीं ना कहीं मिलेंगे कि जो जो इस तरीके के देवता हैं जो कि पंच, इन पंच देवता में नहीं आते, उनमें उनकी साधना भी बड़ा संभल के करनी चाहिए, नहीं भी करनी चाहिए। दूसरी बात यह कि टोना टुटका या इस तरीके से गंडे ताबीज या इस तरीके की सामान घर में नहीं रखने चाहिए कोई भी तरीके के।
टोना टुटका और ब्लैक मैजिक करने वाले लोगों को तो वैसे भी साधना में सफलता मिलती नहीं है। ये तो मैंने बात बता बता भी रखी है कई वीडियोज़ में कि जादू टोना करने वाले, वशीकरण करने वाले, विद्वेषण करने वाले, मारने के लिए तंत्रों का यूज़ करने वाले, मारण प्रयोग कराने वाले, ये सब प्रेत बाधाग्रस्त लोग होते हैं और करने कराने वाले दोनों, इनको साधना में सफलता मिलती भी नहीं है। गलत काम जो करने वाले लोग होंगे उनको साधना में सफलता नहीं मिलती। वो पाँच बंधन में उनको भगवान ये देवी देवता स्वयं डाल देते हैं और उनको किलित कर देते हैं। ये बातें आप वीडियो में देखेंगे जब आपको साधना पक्ष में मिलेंगी, तो उसमें पाँच बंधन वाले और पाँच बंधन मुक्ति के उपाय भी मैंने बताए हैं, वो आप वीडियो देखने का प्रयास करें। ये सब बातें जब हैं तब इसके अंदर में हमको जो है अब इन देवी देवताओं के मान लीजिए कि एक कोई मैं, मैं अज्यूम करता हूँ कि किसी के घर में एक पूजा स्थली है, हाँ वो एक सेपरेट है, उसको अपना वहाँ पे वो पूजा स्थली है, वहाँ पे उसने जो, जो बड़े देवी देवता हैं, जो पंच देवी देवता हैं, इनमें से जिसकी भी पूजा करता होगा उसकी वो वहाँ पे फ़ोटो उसने वहाँ पे लगाए रखी है। अब वहाँ पे क्या करेगा वो पंच देवता के मैं एक बार नाम बता देता हूँ, गणपति, नारायण, देवी, सूर्य और शिव। अब इसमें जो नारायण है, इनके जो अवतार हैं भगवान श्री राम, भगवान श्री कृष्ण, ये जो है इनके अवतार, ये चित्र, इनसे संबंधित जो भी देवता हो गए उनके वहाँ पे चित्र रखे जा सकते हैं। अब ये सारे चित्र वहाँ पे रखे हुए हैं या जो भी मूर्ति इत्यादि हो वो भी वहाँ पे रखी हुई है। अब इसमें जो है मैं चूँकि सामान्य गृहस्थ जो होता है उनके लिए ये वीडियोस बना रहा हूँ जो इस चैनल में, तो मैं उनके उनके हिसाब से मैं जो हूँ चीज़ें बताता हूँ जिसमें कि जिसमें कि उनका ना ज़्यादा उनका समय लगे, ना उनकी बहुत मेहनत लगे, ना उनका कोई धन खर्च हो, या बिल्कुल ही मिनिमम हो, यानी कि बहुत आसानी से वो अपने सुगम तरीके से करें। घर में मैं स्ट्रेस इसलिए दे रहा हूँ या उसमें ज़्यादा जोर इसलिए देता हूँ साधनाओं पे कि घर में जो होता है, घर में जो भी साधनाएँ होती हैं उससे घर का जो है वातावरण अच्छा होता है और घर का भूमि शुद्ध होती है, घर का भवन शुद्ध होता है, यानी कि वास्तु दोष इत्यादि कुछ होंगे तो वो भी ठीक हो जाते हैं। इसमें लंबे चौड़े विधान कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ना कुछ अपने छोटे छोटे उपाय टोने टुटका करके अपने घर को ठीक करने की, एनर्जी बैलेंसिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप तीन सौ बारह नंबर वाला वीडियो देख लीजिएगा, इतनी साधनाएँ भी अगर होती होंगी तब भी पर्याप्त हैं। ये अपने आप को सही देवी देवता हो, प्राण प्रतिष्ठा तो उनकी हुई हो, साधनाएँ होती हो, सुबह शाम अगर उनकी कम से कम दिया बत्ती भी होती हो और एक टाइम पे भी साधना होती हो तो भी जो है इतनी एनर्जी पैदा होती है। शुद्ध मंत्र जो है, जो शक्तिशाली मंत्र है, वो मैंने बताया भी रखे हैं तीन सौ बारह वीडियो नंबर में, तो उसमें आप देखेंगे तो वो इतना भी हो तब भी काफ़ी कुछ जो है सफलता जीवन में मिलती है और काम बनते हैं। अब सही बात सवाल इस प्रश्न का है कि प्राण प्रतिष्ठा कैसे हो, तो प्राण प्रतिष्ठा के लिए जो है एक वीडियो आप एक तो प्लेस में जाइएगा और उसमें जो है उपनिषद और अथर्वशीर्ष वाले प्लेस में मिलेगा आपको एक वीडियो नंबर दो सौ छियालीस मिलेगा, देवी अथर्वशीर्ष। इसका ये जो होता है इसको देवी उपनिषद भी कहते हैं। इसमें जो है माँ दुर्गा के चित्र सामने रख के और वहाँ पे उनके सामने जो है ये माँ दुर्गा नहीं है, जो भी अगर कोई महाविद्या की साधना करता है वहाँ पे चित्र उनका सामने रख के और उन वहाँ दिया जला के, अगरबत्ती जला के, आसन पे बैठ के, ये ध्यान रखें खड़े होकर सब नहीं करना है, हिलते डुलते कूदते फांदते इस तरीके से साधना नहीं होती। उस आसन में बैठता है। आसन तत्व, आसन रहस्य बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आसन रहस्य के बारे में आप देखिएगा, मेरा नमुंडी आसन के बारे में एक सौ तिरासी चौरासी नंबर के वीडियो देखिएगा। आसन तत्व कितना गंभीर होता है। आसन अपना होना चाहिए, घर में जितने सदस्य हों सबके आसन अलग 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 होने चाहिए। वो सब बातें तीन सौ बारह नंबर में मैंने बताई हुई हैं। आसन में बैठ के माँ दुर्गा के चित्र के सामने दिया जला के अगरबत्ती करके और उसके बाद में देवी अथर्वशीर्ष के पाठ को कर लेना चाहिए। ये देवी अथर्वशीर्ष के पाठ के लिए जो दो सौ छियालीस नंबर का वीडियो देखिएगा, इसको पाठ करने से क्या होता है, जो देवी अथर्वशीर्ष में ही है या इसको देवी उपनिषद भी कहते हैं, इसमें भी इसमें जो बात इसमें वर्णित है वो ये है कि नई जो नई जो प्रतिमा होती है या नया जो भी चित्र होगा उसके सामने इसका जो पाठ करने से देवता का सानिध्य प्राप्त होता है, देवता का सानिध्य प्राप्त होता है। और दूसरा बात इसमें यह भी है कि इस अथर्वशीर्ष को न जानकर जो जो भी मनुष्य जो है इसकी जो भी प्रतिमा को स्थापित करता है वो सैकड़ों लाखों जप करके भी सिद्धि को प्राप्त नहीं कर पाता है। ये जो है इम्पोर्टेंट बात है। इसको मतलब ये कि इसको जो भी इस इसके पाठ करने से जो भी चीज़ होती है नवीन प्रतिभा के सामने जब भी लाओ उनके सामने कर लेना चाहिए। और नहीं अगर है घर में पुरानी रखी हुई हो तो उसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। उस प्रतिमा को या जो भी चित्र है उसको धो लेना चाहिए, साफ़ पानी से धो लो, गंगा जल है तो उसमें कर लो, नहीं तो साफ़ पानी से भी धो के सामने रखे, उनके सामने भी ये पाठ कर लिया रहता है। तो ये अज्यूम किया रहता है ये जो इसके जो जब देवी अथर्वशीर्ष के में जो बात है उसके उसके अनुसार कि उसकी प्राण प्रतिष्ठा हो गई है। अब ये बात सिंपल है, छोटी है, इफेक्टिव है। ये सब बात महसूस करने की है। महसूस कैसे होगा ये भी जानना चाहिए। यहाँ पे मैं ये मान के चलता हूँ कि जो व्यक्ति ऐसे ये काम कर रहे हैं, इस तरीके से प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं और घर में अपने घर में मंदिर बनाने की बात भावना भी उनके मन में आ रही है और वो उस तरफ प्रयत्नशील है, इसका मतलब उसका कुछ ना कुछ उनके पुण्य बचे हुए हैं और वो कोई गलत काम अभी जो भी कुछ उन्होंने करे होंगे अब वो इतना कर लें कि अब आगे, आगे कोई गलत काम नहीं करूँगा। और फिर उसके बाद ये प्राण प्रतिष्ठा जब इस तरीके से करते हैं तो क्या होगा कि उनके अगर वो प्राण प्रतिष्ठा होगी इसका अनुभव उनको कैसे होगा, जो भी वो साधना कर रहे हैं उसमें उनको उनको उछाल मिलेगा उनको, यानी वही मंत्र शक्ति जो भी वो एफर्ट्स करते होंगे उसमें उछाल मिलेगा उनको। ये अनुभव करने की बात है। यहाँ पे कोई डिबेट करने की बात नहीं, यहाँ कोई तर्क या कुतर्क करने की बात नहीं है। साधना का मतलब ही जो होता है अनुभव होता है, और वो स्वयं के अनुभव होंगे, किसी को बताने का प्रयास नहीं करें। मेरे अनुभव के बारे में वीडियो बने भी होंगे, उसमें मैंने बताया कि अपने अनुभव किसी को नहीं बताने चाहिए। ये छोटी सी चीज़ है ये। बाकी इसको चूँकि ये वातावरण इस प्रकार का जो कि मैंने बैकग्राउंड में इस वीडियो में बताया कि इतना आसान भी नहीं है कि प्राण प्रतिष्ठा आप कर दें, क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा का मतलब क्या, देवी देवी देवताओं की जो भी प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, हमारे प्राण भी तो बलवान होने चाहिए, तो हमको स्वयं में भी साधना करनी है। तो ये जो अथर्वशीर्ष में जो पाठ इत्यादि हैं उनके, उनको देखने का प्रयास करें, उनको करने का प्रयास करें। और जो नित्य में होते जाएंगे, गणपति अथर्वशीर्ष के जैसे पाठ होंगे, नारायण के होंगे, सूर्य के होंगे, तो ये सब जो है वैसे भी और ऊर्जा को बढ़ाते हैं। लेकिन इस प्राण प्रतिष्ठा वाली क्रिया को अगर हो सके तो अच्छे दिनों में, जो भी अच्छे शुभ दिन आते हैं, और विशेष रूप से अमावस्या के दिन में इसको, इसके पाठ को कर लेना चाहिए। तो जो भी अगर कोई न्यूनता आ भी गई हो, क्योंकि वो इतनी आसुरी शक्तियों का ऑनस्लॉट होता है, इतना भारी आक्रमण होता है कि वो सारी की सारी ऊर्जा को समाप्त करने का भी प्रयास करते हैं, अच्छी ऊर्जा को। तो अगर इस तरीके से भी होता रहेगा कि अमावस्या अमावस्या भी ये जो है इसके पाठ होते रहेंगे, जो मैंने विधि बताई उस अनुसार में, तो वो उनकी जो प्राण शक्ति जो है वो प्राण प्रतिष्ठा वाली जो एनर्जी है वो, वो क्षीण नहीं होगी, वो प्राण प्रतिष्ठा से हमेशा बने रहेंगे वो। ये सब बातें होंगी। तो उसका बाद में मैंने बताया कि इसके लक्षण ये हैं कि साधना में उछाल आएगा। जो भी साधना कर रहे होंगे, साधना में उछाल आएगा तो मतलब जीवन में भी उछाल आएगा, जो भी अवरोध होंगे वो धीमे धीमे कटने लग जाएंगे। ये सब होने लग जाए तो आप समझ लें कि आप जो सही ट्रैक पे हैं और जो, जो, जो भी प्राण प्रतिष्ठा का जो प्रयोग किया भी है, ये जो है ये वो फलीभूत हो रहा है। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।